Hello everyone, welcome to thegeoecologist GS. मैं हूं डॉक्टर कृष्णानंद और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस नए इनिशिएटिव में, जिसमें हम लोग इस चैनल पे जनरल स्टडीज से रिलेटेड सारे लेक्चर्स करने वाले हैं। तो हमने शुरू कर दिया है NCERT सीरीज और इसमें अभी हम class 11th का फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी से चैप्टर नंबर 13 जो कि Oceans के बारे में है, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल से शुरू करके oceanography में टेम्परेचर और उसके डिस्ट्रीब्यूशन और सारी बातें करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो ये चैप्टर नंबर 13 जो कि oceanography का पहला वीडियो है NCERT class 11th का, इसको आप आखिर तक देखिए। इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है और हर साल आप देखेंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन इस टॉपिक से जरूर आता है। और अगर आपको इससे पहले की वीडियोस देखने हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में जा सकते हैं, देख सकते हैं हमने कौन-कौन से ऑलरेडी वीडियोस कवर किए हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट भी करिए और प्लीज इन सारे वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लोगों में, बच्चों में शेयर जरूर करिए ताकि और भी लोगों इसको समझ पाएं, देख पाएं, पढ़ पाएं और तैयारी कर पाएं। तो आइए अब देखते हैं इस चैप्टर नंबर 13 में oceanography को। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा चैप्टर नंबर 13 जो है वाटर और Oceans. तो ये चीज यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं और इसमें आप देखेंगे कि जो पहला पैराग्राफ है वहां पे इंपॉर्टेंस को हाईलाइट किया गया है कि वाटर जो है वो एक सबसे एसेंशियल कंपोनेंट है ऑल फॉर्म्स ऑफ लाइफ के लिए, और क्रीचर्स जो है अर्थ पे वो लकी है कि हमारे प्लेनेट पे वाटर है। और आपको पता है कि हम कितने सारे और भी प्लैनेट्स ढूंढने की कोशिश में हैं जहां पानी मिल जाए। Mars mission, moon mission, exoplanets का सर्च, इन सब जगह पे वाटर का सर्च क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वाटर एक बहुत बेसिक इंग्रेडिएंट है एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ के लिए। तो इसके लिए हमारा प्लैनेट को हम ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं। और इसमें सबसे पहले दिया गया है हाइड्रोलॉजिकल साइकिल यानी वाटर साइकिल। तो hydrological cycle I am sure कि आपने स्कूल डेज में बचपन से भी देखा होगा बहुत बार, और इसमें कुछ प्रोसेसेस हैं। तो आप देखिए प्रेसिपिटेशन है, कॉन्डेंसेशन है, एवेपोरेशन है। उसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पे एवेपोरेशन और प्रेसिपिटेशन का जो यहाँ पे एडवेक्शन प्रोसेस है, विंड से जो ट्रांसपोर्ट होता है। और एक और चीज इसमें आता है जो प्लांट्स के थ्रू ट्रांसपिरेशन होता है। इन सारे प्रोसेस को लेके हम बात करते हैं वाटर साइकिल का। तो यहाँ पे देखेंगे वाटर साइकिल जो है वो बिलियंस ऑफ ईयर्स से धरती पे चल रहा है और सारे लाइफ इस पे डिपेंडेंट है। और हाइड्रोलॉजिकल साइकिल इसको हम साइंटिफिकली कहते हैं क्योंकि इसमें वाटर का सर्कुलेशन होता है। ये डायग्राम आप अपने कॉपीज में बना सकते हैं। अब आते हैं, बात करते हैं कि यहां लिखा है components and processes of water cycle. तो कंपोनेंट क्या है? वाटर स्टोरेज, और प्रोसेस क्या है? एवेपोरेशन, एवापोट्रांसपिरेशन, सब्लिमेशन। फिर है वाटर इन द एटमॉस्फेयर, तो क्या क्या होता है वहां? प्रेसिपिटेशन और कॉन्डेंसेशन।
फिर आता है आइस एंड स्नो में जो वाटर स्टोर्ड है, तो मेल्टिंग एंड रन ऑफ होता है थ्रू स्ट्रीम्स। फिर आप देखेंगे सरफेस रन ऑफ की बात की गई है, जो वाटर धरती के ऊपर वाला, तो stream flow, fresh water storage infiltration होता है। और ग्राउंड वाटर स्टोरेज में आप देखते हैं अंडरग्राउंड में जो स्प्रिंग्स होती हैं उनका जो रिचार्ज होता है, एक्विफर्स बोलते हैं, वो सारी चीजें जरूरी है। तो ये प्रोसेस और कॉम्पोनेंट का जो टेबल है ये एक जगह पे अच्छा समरी दे देता है आपको। फिर कुछ बेसिक फैक्ट्स देखते हैं कि 71% ऑफ हमारा वाटर जो है वो प्लेनेट का मेजर चंक है, Oceans में आपको मिलेगा, और बाकी सोर्सेज जो है फ्रेश वाटर ग्लेशियर्स और आइस कैप्स में, और कुछ ग्राउंड वाटर सोर्सेज हैं, फिर lakes, soil moisture, atmosphere, stream, ये सारा का सारा जो है पूरा हाइड्रोलॉजिकल साइकिल का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। इसके अलावा देखेंगे 59% of water that falls on land returns to atmosphere through evaporation from all oceans. तो 59% जो है वो ओशन से जाता है एवेपोरेट होके, ये चीज है। अब बात हो रही है यहाँ पे करंट कॉन्टेक्स्ट में रिन्यूएबिलिटी की बात, कि renewable water on earth is constant while demand is increasing tremendously. अब इसी को एक लाइन को सस्टेनेबिलिटी से जोड़ के पूछ देगा UPSC में या किसी और एग्जाम में, तो आपको ध्यान रहे कि रिन्यूएबल वाटर कि ये जो सर्कुलेशन में जो है वाटर वो तो लिमिटेड ही है, उतना ही है, लेकिन अब डिमांड क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। इसके लिए क्या हो रहा है यहाँ पे क्राइसिस का सिचुएशन बन रहा है। बहुत सारे अफ्रीकन कंट्रीज में आप ऑलरेडी देख रहे हैं example of crisis, water crisis, drought situation and so many problems are happening. अब बात करते हैं इन सब बेसिक्स के बाद कि Oceans जो हमारा मेन बॉडी है उसमें क्या-क्या चीजें हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं रिलीफ की, यानी कैसा सरफेस है, पहाड़ है, खाई है, क्या-क्या चीजें हैं Oceans के रिलीफ में। तो इसमें आप देखेंगे कि हम लोग इसको 5 Oceans में अर्थ को डिवाइड करते हैं, पैसिफिक, अटलांटिक, इंडियन जो कि 3 मेजर है, और इसके अलावा 2 और हमारा है सदर्न ओशन एंड आर्कटिक। अब सदर्न ओशन को एंटार्क्टिक भी बोल देते हैं। इसके अलावा हमारा बहुत सारा सी है, बे है, गल्फ है। आप एक वर्ल्ड मैप पे प्रैक्टिस कर सकते हैं सी को, बे को, गल्फ को। इसके ऊपर हम एक अलग से वीडियो भी बनाएँगे जिसपे सिर्फ हम मैप करेंगे, लेकिन अभी पहले हम क्योंकि NCERT को पढ़ रहे हैं तो ये बेसिक्स को आप देखिए यहाँ पे। अब इसमें और क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो मैंने हाईलाइट कर दी है कि major portion of earth floor is found between क्या 3 टू 6 किलोमीटर बिलो सी लेवल। अब ओशन फ्लोर जो है वो 3 से 6 किलोमीटर है। अब land under water of the oceans that is ocean floor exhibits a complex and varied feature. अब इसमें क्या क्या है तो आप देखेंगे वर्ल्ड्स लार्जेस्ट माउंटेन है, डीपेस्ट ट्रेंचेस है, लार्जेस्ट प्लेन्स है, राइट। और इसमें टेक्टोनिक, वोल्केनिक और डिपोजिशनल प्रोसेस का रोल है इनके फॉर्मेशन में। तो डिविजन्स थोड़ा देख लेते हैं। तो डिविजन्स में आप देखेंगे शेल्फ, जिसको कॉन्टिनेंटल शेल्फ कहते हैं, सबसे ऊपर शैलो वाला, फिर कॉन्टिनेंटल स्लोप जो कि नेक्स्ट जो स्लोप है जिसका एंगल डिग्री बदल जाता है, थोड़ा स्टीप है, और फिर डीप्स। ये मेजर आप देखेंगे बीच में एक पोर्शन है जिसको राइज भी कहते हैं। तो ये फोर मेजर चीजें हैं। अब यहाँ पे रिजेस, हिल्स, सी माउंट्स, गियोर्स, ट्रेंचेस, कैनियंस, ये सारी चीजें आपको ओशन फ्लोर पे मिलता है। तो एक एक करके थोड़ा देखते हैं बेसिक इंफॉर्मेशन। तो शेल्फ का कैरेक्टरिस्टिक क्या है? ये सबसे शैलो वाटर जोन में आता है, यानी सनलाइट पेनिट्रेट कर सकता है यहाँ नीचे तक। और ये डिग्री में अगर देखेंगे एक डिग्री या उससे भी कम का ये एंगल होता है। ये एक्सटेंशन है कॉन्टिनेंट का ओशन की तरफ, राइट। तो ये बड़ा जरूरी है समझना। और जहाँ इसका एंड होता है उस चीज को कहते हैं, उस पॉइंट को शेल्फ ब्रेक कहते हैं, यानी ये और ये, ये जो पॉइंट है that is a shelf break. अब average width of continental shelves कितना है? 80 किलोमीटर है, 80 किलोमीटर। और बहुत सारे जगह पे शेल्फ्स ऑलमोस्ट एब्सेंट हैं और कई जगह पे बहुत नैरो हैं, जैसे कोस्ट ऑफ चिली में, सुमात्रा में, यहाँ पे बहुत नैरो शेल्फ है। फिर आप देखेंगे बहुत बड़े बड़े शेल्फ, 1500 किलोमीटर तक का विड्थ भी है कई जगह पे। और कई जगह पे आप देखेंगे शैलोनेस जो है वो 30 मीटर है, तो कहीं पे 600 मीटर डीप भी है। तो ये एक पूरा रेंज है शेल्फ का हमारे पास। और शेल्फ क्यों इंपॉर्टेंट है? तो शेल्फ के ऊपर डिपॉजिट्स जो है, धरती के ऊपर से रिवर, ग्लेशियर, विंड सब वहाँ डिस्ट्रीब्यूट करता है, वेव्स एंड करंट्स भी डिपोजिशंस करता है। तो सेडिमेंट्री डिपॉजिट से लेके सारा चीज। अब इसमें बहुत सारे फॉसिल फ्यूल मिलते हैं, ऑयल मिलता है। तो इन सब कारणों से शेल्फ बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब इसका एक स्कीमेटिक डायग्राम यहाँ दे दिया गया है। तो ये जो ऊपर का एरिया है ये शेल्फ है, इसको शेल्फ ब्रेक कहते हैं। और फिर उसके बाद का एरिया आप देखेंगे और इसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं। तो आप देखिए ये जो माउंटेन्स है इसको कहते हैं sea mounts, flat topped hill को गियोट कहते हैं, एबिसल हिल जो फ्लैट प्लेन के ऊपर, सी प्लेन के ऊपर, इसके अलावा सी ट्रेंचेस है। तो ये सारे फीचर आपको धरती के नीचे, ओशन के नीचे मिलते हैं। फिर एक मेजर फीचर और क्या है, मिड ओशनिक रिज। अब ये जो मिड ओशनिक रिज है, मिड अटलांटिक रिज बहुत फेमस है इसके लिए। तो ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। अब ये जो छोटे-छोटे डायग्राम दिए हैं एनसीईआरटी में, ये डायग्राम आपको आंसर राइटिंग में मदद करता है UPSC जैसे एग्जाम्स में। इस तरीके के छोटे-छोटे स्कीमेटिक डायग्राम जरूर बनाइए और उसको प्रैक्टिस जरूर करिए। नॉर्मली पेंसिल से फ्री हैंड स्केचिंग करना सीखिए, ये बहुत अच्छा है, एनसीईआरटी में सिंपल वेज में दे दिया गया है। अब आते हैं स्लोप के ऊपर। तो स्लोप का two, two to five degree का है और इसका अगर आप देखेंगे रीजन डेप्थ का 200 से 3000 मीटर तक डेप्थ वैरी करता है और इसके ऊपर बहुत सारे कैनियंस एंड ट्रेंचेस भी मिलते हैं। तो इसमें आप देखेंगे फर्दर क्या है, नेक्स्ट डीप सी प्लेन, जिसको एबिसल प्लेन भी बोलते हैं या एबिस कहते हैं। तो एबिसल प्लेन को अगर आप देखेंगे तो ये 6000 मीटर तक जाता है और इसमें बहुत सारे सेडिमेंट्स आपको मिलते हैं, क्ले, सिल्ट और ऊज मिलता है बहुत सारा, जो कि dead decayed remains of algae और बाकी सारी चीजों का। फिर बात करते हैं ओशनिक डीप्स या ट्रेंचेस की। तो आपने मरियाना ट्रेंच का नाम जरूर सुना होगा, जो सबसे डीपेस्ट है, चैलेंजर डीप। तो 3 टू 5 किलोमीटर डीप और ये 11000 मीटर तक भी जाता है डेप्थ में। और अगर आप देखेंगे 57 डीप्स अभी तक एक्सप्लोर हो चुका है और 32 जो है वो पैसिफिक ओशन में है खाली, राइट। प्लेट टेक्टोनिक्स इसका रीजन है, राइट। और 19 जो है वो अटलांटिक में और 6 इंडियन ओशन में है। ये अभी तक का आपका डिस्ट्रीब्यूशन देख लीजिए।
फिर आते हैं छोटे रिलीफ फीचर्स के ऊपर। तो मिड ओशनिक रिजेस, आप मिड अटलांटिक रिज देखेंगे 2500 मीटर तक का भी इसका हाइट है, कई जगह पे 4000 मीटर भी है। फिर सी माउंट की बात करते हैं तो सी माउंट आप देखेंगे 3000 से 4500 मीटर टॉल है। हवाईयन आइलैंड्स, यहाँ पे आप देखिए एम्परर सी माउंट जो है तो बहुत फेमस है ये पैसिफिक ओशन में। फिर सबमरीन कैनियन, अब गॉर्ज और कैनियन जो आप सरफेस पे देखते हैं, जो धरती पे है, नैरो वैलीज क्रिएट होते हैं रिवर के थ्रू, यही अगर शेल्फ में हो जाए, जैसे ग्रैंड कैनियन कोलोराडो रिवर से, राइट, तो वैसा ही अगर कैनियन धरती के नीचे, ओशन के नीचे अगर क्रिएट हो जाए, तो शेल्फ से स्लोप वाले एरिया पे, यहाँ पे अगर कैनियन क्रिएट हो जाए तो इस कैनियन को हम बोलते हैं क्या, ये है आपका जो डीप कैनियंस है, सबमरीन कैनियंस। अब बात करते हैं एग्जाम्पल का, तो हडसन रिवर कौन सा सबमरीन कैनियन बनाता है जो आप देखेंगे तो हडसन कैनियन। अब गियोट्स क्या है, तो ये भी एक सी माउंट ही है, लेकिन इसका ऊपर का पोर्शन इरोड हो जाता है तो ये फ्लैट हो जाता है, इसीलिए इसको फ्लैट टॉप सबमर्ज्ड माउंटेन्स भी कहते हैं। तो guyots are something like this. तो धरती पे जैसे प्लेटू का स्ट्रक्चर होता है, या आपने अगर पहले पढ़ा मीसा एंड ब्यूटे स्ट्रक्चर, वैसा ही कुछ आप समझिए इसको पैसिफिक ओशन में या बहुत जगह पे और आपको देखने को मिलेगा। दस हजार से ज्यादा सी माउंट्स और गियोट्स है, और कई बार ये गियोट जो है वो कोरल्स के लिए बड़ा फेमस होता है, इसके ऊपर कोरल्स अपना घर बना लेते हैं। फिर आते हैं एटॉल्स, तो एटॉल जो है वो क्या है, ऐसे ही आप देखेंगे कि कोरल रीफ जो है वो क्रिएट होता है, डिप्रेशन बीच में होता है, चारों तरफ रीफ होता है और इसमें लगून होता है बीच में। तो ऐसे एरिया को हम क्या हुआ, उसके नीचे सबमर्ज्ड गियोट या सी माउंट होता है, तो इसको हम बोलते हैं एटॉल। हमारा लक्षद्वीप आइलैंड पे बहुत सारे एटॉल है और भी ओशंस में आप देखेंगे। अब आते हैं प्रॉपर्टीज पे, ये तो फीचर्स था, रिलीफ फीचर्स। तो टेम्परेचर ओशन वाटर का कैसा वैरी करता है और कौन-कौन से फैक्टर हैं, तो यहाँ पे सिंपली फैक्टर दे दिए गए, इन फैक्टर को नहीं भूलिए आप। लैटिट्यूडनल एक्सटेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर unequal distribution of land and water और प्रिवेलिंग विंड, ये तीन ऐसी चीजें हैं जो टेम्परेचर के लिए बड़ी जरूरी है, क्योंकि हर लैटिट्यूड पे टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज होगा, इक्वेटर से दूर जाएँगे तो डिक्रीज होगा, राइट। और unequal distribution of land and water से क्या होगा कि लैंड जल्दी गर्म होता है, वाटर देर से गर्म होता है, ठंडा भी देर से होता है, लैंड जल्दी गर्म होता है, ठंडा देर से होता है। तो इसको हम बोलते हैं, एक शब्द है डिफरेंशियल हीटिंग, डिफरेंशियल हीटिंग होती है। उसके बाद बात करते हैं प्रिवेलिंग विंड, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट कैरियर है एनर्जी का। फिर बात करते हैं यहाँ पे चौथा इंपॉर्टेंट फैक्टर जो कि टेम्परेचर रेगुलेशन में है, वो है ओशन करंट्स। तो वार्म ओशन करंट्स और कोल्ड ओशन करंट्स, ये दो तरीके के ओशन करंट्स हैं, यहाँ दिया गया है। जैसे गल्फ स्ट्रीम क्या है, वार्म है, राइट। आप देखेंगे east coast of North America से ये वेस्ट कोस्ट ऑफ यूरोप की तरफ। फिर आप देखेंगे लैब्राडोर जो है कोल्ड करंट है, तो इनकी वजह से भी टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन होगा, तो ये भी एक बहुत बड़ा रेगुलेटरी फैक्टर है। और हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन में हम जब देखेंगे तो कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स आएगा कि टेम्परेचर अगर आप देखेंगे ओशन के सरफेस पे और वहाँ से जब डीप नीचे जाएँगे तो फर्क पड़ता है।
तो जो फर्क पड़ता है उसमें आप देखेंगे कि टेम्परेचर रैपिडली डिक्रीज होता है एक जगह पे, उस जगह को थर्मोक्लाइन लेयर कहते हैं। तो इसको थोड़ा हम देखते हैं कि थर्मोक्लाइन कैसा है। तो पहला लेयर जो है टॉप लेयर 400-500 मीटर तक होता है रफली, और इसमें 20 से 25 डिग्री टेम्परेचर होता है क्योंकि सनलाइट पेनिट्रेट कर रहा होता है यहाँ पे, और इसमें बहुत rich zone for animals plants भी होता है। और फिर सेकेंड लेयर है आपका थर्मोक्लाइन, यहाँ से 500 से 1000 मीटर या कई जगह पे आप देखेंगे 400 से 1000 मीटर भी लिखा मिलेगा। वो जो जोन है वहाँ पे तेजी से टेम्परेचर घटता है। ये जो स्लोप बना तो इसीलिए इसका नाम है थर्मोक्लाइन। कहीं भी क्लाइन वर्ड यूज देखेंगे मतलब है कि स्लोप है कोई ना कोई, तो ये स्लोप जो है ये ध्यान से देखिएगा, ये थर्मोक्लाइन क्या है। अब बात करते हैं थर्ड लेयर जो कि सबसे डीप ओशन लेयर है, और ये आपका डायग्राम है। तो सबसे ऊपर हो गया ये शैलो वाटर जोन, ये हो गया आपका थर्मोक्लाइन लेयर, और इसके बाद फिर ऑलमोस्ट टेम्परेचर धीरे धीरे कांस्टेंट ही रहता है, बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन नहीं होता है। तो आप ये डायग्राम को जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए, बना लीजिए, ताकि आप कभी भी वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो इस डायग्राम के साथ करें, राइट। और लिखा गया है कि temperature falls rapidly up to depth of 200 metre, फिर टेम्परेचर धीरे धीरे स्लो डाउन हो जाता है गिरना। फिर आते हैं सैलिनिटी पे कि नमक का कंटेंट, डिसॉल्व्ड सॉल्ट कितना है। तो आप देखेंगे इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, amount of salt in gram dissolved in 1000 gram या 1 केजी ऑफ सी वाटर। और एक सिंबल है ये परसेंटेज जैसा दिखने वाला सिंबल, राइट, इसको हम बोलते हैं PPT, parts per thousand. How many parts of salt are there per thousand parts of water. तो इसको हम जब देखते हैं तो सैलिनिटी बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, और 24.7 जो है इसको अपर लिमिट डिमार्केट किया जाता है कौन से वाटर के लिए, ब्रैकिश वाटर। याद होगा India में ब्रैकिश वाटर कहाँ घूमने जाते हैं, केरला में घूमने के लिए जाते हैं, राइट। तो आप देखेंगे कि इनका सैलिनिटी 24.7 है, लेकिन एवरेज सैलिनिटी जो ओशन का है वो 35 पीपीटी माना जाता है, पूरे ओवरऑल ओशन का ये एवरेज माना जाता है। अब सैलिनिटी ऐसी फैक्टर है कि ये बहुत सारी चीजों से फर्क पड़ता है इस पे, इवेपोरेशन प्रेसिपिटेशन के रेशियो पे, freezing and thawing of polar areas पे, और टेम्परेचर के डिस्ट्रीब्यूशन पे, विंड के इन्फ्लुएंस पे, ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं सैलिनिटी को कंट्रोल करने के लिए। अब कुछ बॉडी ऑफ सैलिनिटी का भी जिक्र किया गया है यहाँ पे, आप देखिए टर्की में 330 है, यहाँ डेड सी 280 है, लेक वैन जो है वो कितना है सलाइन आप देख सकते हैं, सॉल्ट लेक 220, मतलब 35 तो एवरेज है ओशन का, उसके 10 गुना ज्यादा डेड सी है ऑलमोस्ट। तो ये सब चीजें आप देख सकते हैं, और इसको टेम्परेचर वेरिएशन को यहाँ दिया गया है, आप इसको मैप को भी देख सकते हैं। हॉरिजॉन्टल सैलिनिटी डिस्ट्रीब्यूशन की भी बात की गई है, तो रेड सी में अलग है, आर्कटिक में अलग है, पैसिफिक में कुछ एरियाज में अलग सैलिनिटी है, ये सारी बातें यहाँ आपको देखने को मिलती है। बैल्टिक सी में खास करके लोएस्ट सैलिनिटी दिया गया है क्योंकि यहाँ बहुत सारे फ्रेश वाटर जो है वो मिलता है उसमें। फिर मेडिटेरेनियन में हायर सैलिनिटी क्योंकि इवेपोरेशन बहुत हाई है। फिर ब्लैक सी में इनॉर्मस फ्रेश वाटर आता है रिवर के थ्रू, तो यहाँ पे भी सैलिनिटी कम है। तो ये सब फैक्टर डिटरमिन करती है कि सैलिनिटी कितनी होगी। अब ग्लोबल क्लाइमेट चेंज में ये चीज बदलाव आ रहा है, एक प्रोसेस है जिसको आप जरूर पढ़िएगा, एटलांटिफिकेशन।
कैसे सैलिनिटी और डेंसिटी बदल रहा है अटलांटिक एरियाज में, क्योंकि इन्फ्लक्स ऑफ फ्रेश वाटर हो रहा है मेल्टिंग से और ओशन करंट्स जो है वहां पे पानी लेके जो जा रहा है उससे। तो ये अटलांटिफिकेशन प्रोसेस भी इसी से रिलेटेड है, इसको ध्यान रखिएगा। वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैलिनिटी में देखेंगे तो जैसे वर्टिकली टेम्परेचर का ऐसा ग्राफ है, वैसे ही सैलिनिटी का भी ऐसा ही ग्राफ होगा आपका ऑलमोस्ट। और सैलिनिटी के ग्राफ को हम क्या बोलेंगे? हेलोक्लाइन। वहां क्या कहते थे टेम्परेचर को? थर्मोक्लाइन। तो ये हेलोक्लाइन जो होता है वो सैलिनिटी को रिप्रेजेंट करता है। तो टेम्परेचर के साथ साथ सैलिनिटी भी वैसे ही फ्लक्चुएट करता है। तो आप देखेंगे जैसे जैसे नीचे जाएंगे सैलिनिटी ऑलमोस्ट कांस्टेंट ही होता है, चेंजेस मेनली यहाँ पे होता है, राइट, जो हेलोक्लाइन लेयर है वहां पे होता है। और ये सारी चीजें एक इस चैप्टर में दी गई है। तो सिर्फ ये चैप्टर नंबर 13 जो है इसमें कितनी बातें कह दी गई हैं और इसमें से फैक्टर्स कितने इंपॉर्टेंट हैं, टर्मिनोलॉजीज कितनी इंपॉर्टेंट है, इन सब चीजों का ध्यान रख के आप इसको पढ़िए, नोट्स बना लीजिए इसमें से, और डायग्राम्स बड़े छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट हैं, वो जरूर प्रैक्टिस करिएगा। आपके सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम जिसमें रिटन एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं ज्योग्राफी से, वहां पे आपको ये जरूर मदद करेगा, जनरल स्टडीज में भी हेल्प करेगा। So all the best wishes. मैं आशा करता हूं आपको ये सारी बातें समझ आई। आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए, वीडियोस को डेफिनेटली लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो करके रख लीजिए, और अगला वीडियो के लिए मिलते हैं हम लोग। So all the best, take care.